बालूगंज के बल्लभ नगर के श्वेतांबर जैन मंदिर में गच्छाचार्य शांति दूत नित्यानंद सूरीश्वर महाराज के सानिध्य में चल रहा नवहिंका महोत्सव सोमवार को समाप्त हो गया। महोत्सव में आचार्य श्री की निश्रा में वर्षा योग में तपस्या करने वाले लोगों का आयोजन समिति ने सम्मान किया।
बालूगंज के बल्लभ नगर के श्वेतांबर जैन मंदिर में स्वर्ण रत्न जैनाचार्य श्रीमद विजय जयानंद सूरीश्वर महाराज के सानिध्य में चल रहा नवहिंका महोत्सव सोमवार को समाप्त हो गया। महोत्सव में आचार्य श्री की निश्रा में वर्षयोग में तपस्या करने वाले लोगों का आयोजन समिति ने सम्मान किया। इस दौरान गच्छाचार्य ने भक्तजनों को नवहिंका विधान के महत्व की जानकारी प्रवचनों के माध्यम से दी।
यहाँ agra के अंदर बयालीस वर्षों के पश्चात आचार्य भगवान श्रीमद् विजय जयानंद सुरीश्वर जी महाराज का चातुर्मास हुआ है और इस चातुर्मास के प्रारंभ होने के साथ ही यहाँ पर तपस्या का अविरल प्रवाह निरंतर तेज गति के साथ प्रवाहित हुआ और तपस्या का ऐसा कीर्तिमान स्थापित हुआ कि जिसकी धूम पूरे agra ही नहीं वरन पूरे भारतवर्ष में मची। एक श्राविका बहन ने चौरासी उपवास की महान तपस्या की, जिसमें चौरासी दिन तक निरंतर बिना कुछ खाए उन वो रहीं और इस तपश्चर्या के निमित्त और बाकी यहाँ पर पचास से अधिक लोगों ने आठ दिन से भी अधिक के उपवास की तपश्चर्या की।
आज ये जो कार्यक्रम हो रहे हैं वह विश्व शांति को ध्यान में रखते हुए जो संसार में इस समय आपाधापी चल रही है, उसको ये साधु संतों की जो परंपरा है वो अपने संदेशों के माध्यम से, उपदेशों के माध्यम से निरंतर उसको विश्व में शांति फैलाने के लिए प्रेरित करती हैं। और ये धार्मिक अनुष्ठान जितने भी होते हैं उसमें धर्म के प्रति लोगों की रुचि बढ़े, उनकी श्रद्धा बढ़े।
आचार्य श्री जन कल्याणकारी चातुर्मास के संयोजक सीए राकेश जैन ने कहा कि 45 साल बाद मंदिर में किसी बड़े आचार्य श्री का चातुर्मास हुआ है। इसके अंतर्गत ये विधान हुआ है। इस महोत्सव को लेकर भक्तजनों में काफी उत्साह नजर आया। सी न्यूज के लिए अजय बहादुर की रिपोर्ट।